गुड इउनिक एबरीबन आप समी साथी होगा हमारी यूटूब चैनल एजूकेशन टेक स्पोर्ट पर हादिक स्वागत है जैसा कि कल आप लोगों ने सीखा यानि कि हमार जो पिछला वेडियो था उसमें आप लोगों ने सीखा कि यानि कि भिन यानि कि जो भिन है उसको कै इसको करने के लिए हमें बताया था इसको उपर वाले को को अंस बोलते हैं, यानि कि जो आपका पटे का निशान होता है, उसके उपर वाली संख्या को अंस बोलते हैं, नीचे वाली संख्या को हर बोलते हैं, तो हर को अंस में भाग देना पड़ता है अब यहीं समझिए कि हर को अंस में भाग देना पड़ता है जो हमारा उत्तर आएगा वही दस्वलों में होगा तो चलिए जानते हैं माली जे हर आपका कितना है तीन अब तीन में पांच में तीन से आपको भाग करना है अब देखिए अब तीन का पहाड़ा पांच में कितनी बार जाएगा एक बार जाएगा तो तीन क्योंकि अगर दो बार ले जाएंगे दो बार ले जाने से संख्या 6 हो जाएगी जोंकि 5 से ज़ादा है और 5 से ज़ादा जब 6 हो जाएगी तो उसमें से आपका माइनस नहीं होगा इसलिए एक ही बार ले जाते हैं तो 3 1 to 3 तु बचा कितना 5 हमें से 3 माइनस अगर होगा तो आपका हो जाएगा दो, अब यहाँ पे point लगाईए यहाँ पे आप point लगाईए उसके बाद 1,0 यहाँ पे बढ़ा लेगी यह नियम है mathematics का, उसके बाद आप कितनी बार जाएगा अब यह जाएगा 6 बार, 6 बार जाएगा तो यह जाएगा 3,6,18 अब फिर वही आएगा, फिर आप एक बार point लगा दिये तो आप 0 बढ़ाते विए चले जाएगे फिर 3,6,18,2 आएगा यहाँ पे, मतलब खुल मिला के आप यह मार्क शेलिए इसका जो answer आएगा, एक point 6,66,66, यह सा होता हुए चला जाएगा पूरा कटे का नहीं तो उत्तर जो लिखा जाता है इसका, दसमलोग के दो अंख के बाद है यानि कि दसमलोग के दो अंख तक इसका answer लिखा जाता है हमने कल एक चीज और भी बताया है, अगर दो अंख के बाद है अगर वा संख्या 5 है या 5 से ज्यादा है तो दसमलों की जो दूसरा अंख होगा उसमें एक जोड़ दिया जाता है यनि कि इसका मान एक पॉइंट 6-7 आप लिख सकते हैं यनि कि इसका मान आप एक पॉइंट 6-7 लिख सकते हैं इस तरह से 5 बटा 3 आपका जो है वो convert होगा किसमें दसमलों में यानि कि यह आपका friction है और आपका यह decimal है तो इस तरह से किसी भी friction को decimal में convert किया जाता है अब इसका एक टाइप और देख लिजिए एक उदाहन जैसे माल लिजिए कोई संख्या दे दे गई पांच सही दो बटा पांच अब इसको आपको convert करना है किसमें decimal में यानि कि यह जो आपका friction है इसको आपको convert करना है कि इसमें decimal में इसको convert करने के लिए आपके पास दो tips होती है नहींकि दो नियम है पहला नियम आप यह जो 5 है यह जो सही का 5 है फिक है इसमें गुड़े 5 और प्लस 2 बटा 5 यानि कि इसका गुड़ा इसमें और उसके बाद उपर वाली संख्या को जोड़ देंगे यानि कि 5 गुड़े 5 प्लस 2 बराबर कितना हो जाएगा है 5 25 प्लस 2 बटा 5 कितना हो जाएग 27 में 5 से भाग देंगे तो 5 25 बचा दो 5 25 और उसके बाद 25 में दो ही बचा पॉइंट बढ़ाएंगे तो जीरो बढ़ जाएगा पांच 24 यानि कि 5.4 आएगे इसको आप समझ लेगे कैसी हुआ 27 27 भागे 5 25 हुआ पांच बार गया यह कट गया उसके बाद यहां में दो आया अब चूकि 5 का पढ़ाब दो में जाएगा नहीं इसलिए क्या करेंगे हम यहां दो समलों बढ़ाएंगे यहां जीरो बढ़ा लेंगे त पांच चोके 20 चूकि पांच बार जाएगे तो 25 हो जाएगे इसलिए पांच चोके यानिक चार बल ले जाएगे तो यह 20 हो जाएगा पूरा कपूरा कड़ जाएगा इस तरह से इसका जो चेंज हुआ डेसिमल में वह हो जाएगा आपका 5.4 और इसको हल करने का एक तरीका अलग कर देजिए इसको अलग कर देजिए अब बचा कितना हमारा दो बटा सुरी दो बटा पांच है दो बटा पांच अब दो बटा पांच को यानिकी पांच दो में पांच से भाग करना है कितनी बार जाएगा सुरी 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 दो पांच दो में पांच से और यहां पर एक 0 बढ़ा लेंगे तो अब कितनी बार जाएगा 5 जो कि 20 यानि कि 0.4 0.4 आपका उत्तर आगए अब इसका मन अब क्या करेंगे जो आप 5 पहले अलग किये थे 5 दशमलो 4 अब ऐसे कर लिजे बस हो गया जो कि 5 5 जो है पहले से ही अलग था 0.4 है उसके बाद 0.4 को आप इसकी जगा रख दीजे बस काम हो जाए 5 5 की जगा हो गया 2.2 बटा 5 की जगा 0.4 हो गया बस यह आपका अंसर हो गया तो इस तरह से इस ताइब के सवाल को हल किया जाता है एक और उधार देख लिजे 6 सही 4 बटा 7 अब इसको हल करना है तो सेम से आप पहले 6 को अलगतर लिजे उसके बाद 4 बटा 7 बचता है 4 बटा 7 को आप 7 से 4 में डिवाइड कीजिए अब क्या करेंगे चुकि 4 में 7 से भाग हो गा रही तो दसमलू बढ़ाएंगे और यहाँ भी जीरो ले ले लेंगे और 7 का पहाडा कितनी बार पढ़ेंगे कि 40 से ज़्यादा ना हो तो 7, 35, 5 बार पढ़ेंगे चुकि 6 बार पढ़ेंगे तो 7, 42 हो जाएगा इस बज़ा से 35 बार ले जाएगे और बचा कितना 5 बचा फिर पॉइंट आपने लगा है दिया फिर 0 बढ़ा सकते हैं तो 7, 7 बार जाएगा और बचा एक फिर आप 0 बढ़ा सकते तो 7, 1 जीरो और 7 तो इस तरह से यहाँ पे 3 इस तरह से यह डिजिट कटेंगे नहीं और अधिक्तम जो मान होता है दसमलोग की बाद दो अंग तक लिखा जाता है ति यानि कि 0.57 हुगा और 6 हमारा पहले से था तो 6 को पहले लिख देते हैं उसके बाद 0.57 यह एक आसान तरीका है पूरा ना हल करने का एक आसान तरीका है अगर इस टाइप का आपको क्वेश्चन दिया जाए और कहा जाए कि आपको इस फ्रिक्शन को डेसिमल में चेंज करना है तो सीधे सीधे आप पहले 6 यानि कि यह आपे तो 6 है आपके प्रस्ट में जो भी डिजिट होगी उसको पहले आप अलग कर देंगे उसके बाद फ्रिक्शन को एक्चेंज किया गया डेसिमल में और अब देखते हैं कि डेसिमल को कैसे फ्रिक्शन कि यह बताएंगे तो इस तरह से अगर यह वीडियो आप लोग को पसंद आया तो प्लीज हमारी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कूल मत बूले मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तब के लिए नमस्कार जैहिंद